glucometer खरीदने जा रहे हो और आप कंफ्यूज हो कि कौन सा glucometer लूं, कौन सी कंपनी का glucometer बेस्ट होता है। वीडियो देखने के बाद में ये सारे कंफ्यूजन आपको दूर हो जाएंगे। गाइस, मैं किसी ब्रांड का प्रमोशन नहीं करने वाला हूं। आज की वीडियो में मैं पांच ऐसे टिप्स आपको दूंगा जो glucometer खरीदने से पहले आपको अपने दिमाग में रखना चाहिए। यानी कि वीडियो में कवर करेंगे top five tips before buying a glucometer. तो गाइस, सबसे पहली बात आपको हमेशा याद रखना है कि कोई भी glucometer आप लो वो हमेशा कोड फ्री होना चाहिए। इसका मतलब यह है कि glucometer के साथ आने वाली test strips होती है वो कोड फ्री होनी चाहिए। बहुत से glucometer पहले के टाइम में या कुछ कुछ ब्रांड्स के अभी भी ग्लूकोमीटर्स आते हैं, उनके साथ में एक स्पेशल कोड के साथ वाली ही स्ट्रिप्स काम करती है। तो मार्केट में जब स्ट्रिप्स खरीदने जाते हैं तो आपको वो कोड मैच करना होता है और उसके बाद में ही glucometer से रीडिंग ले सकते हैं। तो ये बड़ा ही पजल्ड वाला काम होता है और घर में अगर बुजुर्ग लोग हैं तो उनको ये चीजें समझने में दिक्कत होती है। तो गाइस, हमेशा प्रीफर कीजिए कोड फ्री test strips वाला ही glucometer आपको लेना है। बात करें दूसरी टिप्स की, जब भी glucometer आप खरीदो तो उसकी स्ट्रिप्स की कॉस्ट को आप जरूर इंक्लूड कीजिए glucometer के अंदर। बहुत सी बार ये होता है जो मॉनिटर हम खरीदते हैं वो पाँच सौ, छह सौ, हजार रुपए तक का आ जाता है, लेकिन उनकी test strips बहुत महंगी होती है। कई बार तो मॉनिटर फ्री में ही कंपनी वाले दे देते हैं, लेकिन उनकी test strips कई बार पच्चीस पच्चीस रुपए की एक टेस्ट के लिए पड़ती है। और कुछ ग्लूकोमीटर्स ऐसे होते हैं जिनकी test strip दस बारह रुपए की ही होती है। ओवर the time जब आप glucometer यूज करोगे तो ये जो कॉस्ट है स्ट्रिप्स वाली ये आपको जरूर इफेक्ट करेगी। तो इसलिए जब भी आप glucometer खरीदे कम कॉस्ट वाली जो स्ट्रिप्स आती हैं उनका मॉनिटर ही आप खरीदें। तो गाइस, बात करें थर्ड टिप की, जब भी एक नया glucometer खरीदते हो तो उसको आप कंटिन्यूस यूज करने से पहले उसकी रीडिंग को और लैब की रीडिंग को आपको जरूर टेस्ट करवा लेना चाहिए। यानी कि लैब में अपना सेम डे सैंपल भेजिए, वहां से जो रीडिंग आती है और glucometer से ही भी सेम टाइम पे ही रिपोर्ट कीजिए। अगर दोनों रीडिंग में टेन से फिफ्टीन परसेंट का डिफरेंस आता है तो वो glucometer आप कंसिडर कर सकते हैं। अदरवाइज अगर बहुत ज़्यादा डिफरेंस आता है तो प्लीज़ उस glucometer को अवॉइड कीजिए, उसकी रीडिंग सही नहीं आ रही है। बात करें फोर्थ टिप की कि जब भी आप कोई भी glucometer खरीदो तो कंपनी से आपको controlsolution भी मांगना है। controlsolution क्या होता है, कैसे यूज करते हैं, ऊपर आई बटन में देख लीजिए, वहां से आपको पता चलेगा कि क्या होता है। लेकिन controlsolution आपको कंपनी पर्सन से मांगना चाहिए और हो सके तो एक डेमो भी अरेंज करना चाहिए controlsolution के साथ में, तो उससे आपकी glucometer की accuracy कंफर्म हो जाती है कि हाँ इस कंपनी का glucometer एक्यूरेट होता है। अब पांचवी बात यह होती है कि कभी भी आप कोई भी मॉनिटर खरीदो तो उसकी मेमोरी के बारे में भी ज़रूर आपको ध्यान रखना चाहिए। आजकल ऐसे ऐसे ग्लूकोमीटर्स आने लग गए हैं जिनमें 90 डेज़ की मेमोरी से 180 डेज़ की मेमोरीज होती है। यानी कि अगर आप पर डे रीडिंग लेते हो तो तीन महीने की रीडिंग आपका मॉनिटर शो वहीं कर देता है।
होता क्या है, जो डायबिटीज़ से पीड़ित लोग होते हैं या जो अपनी ग्लूकोज को मॉनिटर कर रहे होते हैं, उन मरीजों को डॉक्टर्स हमेशा एडवाइस करते हैं कि अपनी डेली की रीडिंग को लिखो। तो बहुत सी बार हम वहाँ पे अपनी रीडिंग्स को नहीं लिख पाते हैं, तो वहाँ क्या होता है, यहाँ पे 90 डेज़ की मेमोरी अगर किसी मॉनिटर में है या 180 डेज़ की मेमोरी है तो वो एक सहूलियत हो जाता है। वहाँ से एक ग्राफ हमारी रीडिंग्स का हम देख सकते हैं, कौन से टाइम पे किस डे को कौन कितनी रीडिंग रही थी, उसके अकॉर्डिंग आपकी मेडिसिन डिसाइड करने के लिए या आपके खान पान के पैटर्न को सही करवाने के लिए डॉक्टर्स को बहुत अच्छी नॉलेज मिलती है और उसके अकॉर्डिंग वो आपको आपका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो गाइज उम्मीद है मुझे आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और जो भी पांच टिप्स मैंने आपको बताई है वो हमेशा glucometer को खरीदने से पहले अप्लाई कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स को इन बातों को बताइएगा ताकि वो भी गलत glucometer को परचेज करने से बच सके और अगर परचेज कर लिया है तो उसको यूज करने से बच सके। Okay guys, video.